तो लास्ट टाइम गाइस तम लोगों ने भाई पावर देखी थी मेरी दा गोल्डन स्नाइपर की जिसकी पावर की हेल्प से गाइस हम लोगों ने डाउन कर दिया था सर्बियन डांसिंग लेडी को तो सीन क्या हुआ था गाइस मैं गया था माफिया के घर पे और वहाँ पर काफी सारे गुंडों से फाइट की मैंने पहले तो मैंने सुचा की चलो भाई माफिया से नॉर्मली प्यार से बात करते है क्या पता प्यार से मान जाया और हमें ता गोल्डन स्नाइपर दे दे पर वो बन्दा तो माना ही नहीं बलकि और मेरे को डराने दमगाने लग गया यार उसके बाद भाई मैंने उसके घर पर पीछे से हमला कर दिया और वहाँ पर जितने भी उसके गाड़ वगर थे सब को टपका के वहां से दा गोल्डन स्नाइपर लेकर आ गया फिर उसके बाद मैंने इंतजार किया रात का और रात को मैंजे जैसे ही सर्वेन नांसिंग लेडी दिखी मैंने इसको अपने पीछे लगा लिया ये मेरे पीछे भागने लग गई और जैसे ही मुझे मौका मिला मैं या से भाग के जल्दी से इस वाली बिल्डिंग के वहां टॉप पे पहुंच गया और वहां से सर्वेन नांसिंग लेडी जो टांस कर रही थी उस वक्त मैंने सीधा उस वक्त इसके नाक पे गोली मारी और फिलाल ये बेहोश हो गई और उसके बाद कमाल दिखाया मेरे दम मैजिकल स्टोन ने जिसकी हेल्प से अभी मैंने ट्रैप कर लिया है सर्वेन नांसिंग लेडी को हमेशा हमेशा के लिए लिटरली मैं गैस जब ये बेहोश थी तब मैंने ट्रैप किया था और अभी फिलाल ये होश में आ चुकी है पर ट्रैप होने की वज़े से यहां से ये अभी भाग नहीं सकती है जो कि अपने लिए बहुत ही जादा बढ़िया बात है और इस पत्थर के नीचे रहते हुए ये अपनी किसी भी टेलिपोर्टिंग पावर का भी यूज नहीं कर सकती है और टेलिपोर्टिंग तो छोड़ो भाई अपनी किसी भी पावर का यूज नहीं कर सकती है इसी वज़े से भाई अभी ये तो यहां से हिलने डुलने वाली है नहीं ये बहुत ज़ादा बढ़िया बात है अब देखो आई कैप्चर करने को तो मैंने सर्वे नांसिंग लिडी को कर लिया है कैप्चर लेकिन मुझे ये नहीं पता कि इसको खतम कैसे करना है यार येस डेफिनेटली भाई जाहिड सी बात है गोलियों वगएरा से तो मरेगी नहीं ये ठीक है तो गोलिया था हम लोगों ने पहले भी इस पे चलाई थी इसे कुछ फराग नहीं पड़ा था गाईस इसलिए मेरे को पता है बंदूग की गोली वगएरा सा कुछ नहीं होने वाला इसे I guess हमें कुछ तो जुगाड करना पड़ेगा इसको हमेशा के लिए खतम करने के लिए ट्रैप हो चुगी है यहां से भाग तो ये पाएगी नहीं मैं कहीं भी चला जाओ अभी लॉस्टेंट उस में वापस आओं कितने भी दिन बाद आओं मैजिकल स्टोर्म के अंदर ये दभी हुई है और यहां से escape कर पाना इसके लिए almost नामुम्किन है almost क्या भाई नामुम्किन है यहां से escape कर पाएगी यह अब मुझे जल से जल कोशिश करनी है यह पता लगाने की कि इसको खतम कैसे किया जाए अब देखो गाइस उसके लिए भी मेर पास एक तरीका है मैं क्या करता हूं मैं जाता हूं यहां से नौर्थ यंग्टन अब तुम लोग सोच्छी हो कि भाई नौर्थ यंग्टन क्यों एक्शली में गाईस तुम लोग को याद होगा कि जब भाई हम लो बाबा के पास जा रहा हूं यह पता करने के लिए कि आखिर में इसको ख़दम कैसे किया जा सकता है और आए किस डैफिनेटली उनके पास कोई ना कोई तरीका तो होगा भाई सर्विया नांसिंग लेडी को पूरी तरीके से ख़दम करने का तो चलते हैं भी फट आफट से और पूछ के आते हैं उनवाले बाबा से इस सर्विया नांसिंग लेडी को किल करने का तरीका लेड्स को चलते हैं यहां से फटा फट से एयरपोर्ट और चल्दी से नौर्ट एंग्डेन निकलते हैं मेरे पास यह हेलिकॉप्टर भी नहीं है माइकल का वो पुराना वाला एयरपोर्ट के अंदर सामने अभी अभी कोई पैसेंजर प्लेन लैंड हुआ है है जो भी हो मुझे तो अभी फिलाल एक प्लेन की जुरत है और वो मिलेगा माइकल के आधह धूरे वेयर हाउस आधह धूरे इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि वो पूरा का पूरा वेयर हाउस माइकल का निता उसमें से आधहा हिस्सा माइकल कोता वह अभी है पड़ा हुआ है इस ब्छलँ नहींगा भ्लेन आपने पास अभी है प्लेन और यहांardo का शायद वैप तो यह इन्विसीबल कैसे हो गया इस प्लेन की इन्विजिबल करने के लिए यहां प्लेन है यहां पर देखो भाई स्क्रेच इस पड़ रहे हैं यहां पर प्लेन ही है आई कैस जब उस दिन माइकल को वह सर्वे अनासिंग लेड़ी गायब करके ले गई तो शैद वह दुबारा आई हो और प्लेन गायब करके चली गई हो क्या सेन प्लेन तो दिखी नहीं रहा तो में उर्वाघा इंटिशाम करना पड़ेगा और ही है एलो बाई हो कोई प्लेन है क्या बड़ी है असा रहा यह क्या है लेकर नहीं चाहिए है क्या है है यहां पर एक स्टंट पलेना और अन बहुत है बस उन्र बाबाँ जी से एक लेट्स को बिना रनवे गई मैंने आपर काफी ब्यूटिफुल सा एक टेक आफ कर लिया है अभी फटा इस प्लेन को लेकर निकलते हैं गाइस नौर्थ यंग्टन की तरफ लेट्स को भाई काफी बढ़िया उड़ रहा है और मैं तो सोचा कि भाई स्टंड प्लेन है बेकार उड़ेगा यह फिर नौर्मल उड़ेगा बट यह तो काफी अच्छी तासी स्पीड नोड़ रहा है नाइस ब्रो नाइस ओके ओके आ चुका हूं में नौर्थ यंग्टन के अंदर एक प्यारी सी लेंडिंग करते हैं लेकिन कहां पर नौर्थ यंग्टन में तो एक रनव गैस और पूरा कपूरा एक दिन भी दिया भाई यहां तक आने में कल रात को निकलाता और आस दुबारा रात आ गई है एक चीज की टैंशन मेरे को अभी भी है वहां पर यार उस सर्वियन नांसिंग लेडी को कोई बचा तो नहीं लेगा उसके ओपर से किसी ने स्टोन नहीं दोगा तो अब तो भाई लोसेंट उसका जो फ्यूचर है लोसेंट वालों के हां तो मैं अब मैं वापस तो नहीं जाओंगा क्योंकि एक दिन भी पूरा फिर से बीच जाएगा विफलाल उन वाले बाबासे मिलके ही जाओंगा मैं ओके लेकिन यार अगर पतर हटा मैं सर्वियन नांसिंग लेडी तो बाद में बरबाद करें कि लोसेंटोस मैं पहले उडा दूंगा उसे लिट्रली मैं ऐसे अगर बेवकूफ लोग रहते हैं लोसेंटोस के अंदर तो जरुरत नहीं भाई लोसेंटोस की लेकिन मैं भी फिलाल उन वाले बाबा के पास कैस पूरी और कोई option भी नहीं है गाड़ी वाड़ी मेरे को मिलने रही है चलो गया इस plane को ही drive करके लेकर चलते हैं थोड़ा सा नीचे ही उडाऊंगा और इसको उडा उडाके फटफ्ट से river की तरफ लेकर चलते हराम से जादा उपर नहीं ले जाँगा हवा में फिर जादा ल किदर जा रहा है प्लेइन के बच्चे रुक जा ब्रो रुक जा कहां जाके मानेगा तो रुक जा ओके रुक जा रुक जा काफी अच्छी जगा के रुखाए लिटरली में हमें यही पर तो आना था चलो भाई बिलकुल एक दम देखो यहां पर यह नदी जमी हुए है काम किया और एक सेकेंड तुम्हारे संग तो तुम्हारा दोस्त भी आया था दोस्त अरे वही दोस्त जिसने अपनी जिंदगी के दो साल गवा दिये उस मैजिकल स्टोन के लिए अच्छा वह उसे तो सर्वियर नांसिंग लेडी पकड़ के ले गई वह बहुत बुरा हुआ पहले यह बताओ मैजिकल स्टोन का यूस किया बिलकुल यूस करके मैंने उस सर्वियर नांसिंग लेडी को ट्रैप भी कर दिया है तब ही कहूं कि पिछले एक दिनों से यह सर्वियर नांसिंग लेडी नजर क्यों नहीं यह नॉर्थ यंग्टन में अच्छा इसका मतलब स बहुत ही बढ़िया इसे यहां कैसे आना हुआ वो मैं यह पूछने आया था कि सर्वियर नांसिंग लेडी को मैंने अभी ट्रैप तो कर लिया है उसको मारना कैसे है मारना कैसे है मतलब मतलब उसे किल कैसे करूं मैं जान से कैसे मार दू से हमेशा हमेशा के लिए उसका दी कर रखा है अहां अरे हाँ भाई यह तो मैं भूली गया उन लोगों को कैसे बचाओगे तो मगर सर्वेर नांसिंग लेडी मर गई तो अब हाँ यार यह तो मैंने सोचा ही नहीं मैं उसको मारने का तरीगा डून रहा हूं लेकिन उसको बचाओंगा कैसे मैं मतलब जितने लो हो की टैप करके जिन्दा रखती है उसे मतलब शिंचेन, पिंचेन, छॉप, माइकल, एमार, लेस्टर और जितने भी लोस सेंट आस में लोग गाईब हुआ है जितने भी नॉर्थ येंक्टन में लोग गाईब हुआ है सबके सब भाई जिंदा हैं पिलकुल लेकिन उस सर् उसे मार दिया उसने जैसे कि वो हेलिकॉप्टर रिपेर करने वाला बंदा उसे उसे मारना था उसने मार दिया जैसे कि वो तीन बंदे चार बंदे जो की एरपोर्ट में मिले थे माइकल के वेयर हाउस के अंदर उसने उन्हें भी मार दिया वहीं पे पिल्कुल अगर उसे मारना है तो वो मार करी छोड़ती है या फिर गायब कर लेती है तो अब तुम्हारे पास दो आप्शन है पहले अपने दोस्तों की जान बचाओगे सर्वेर नांसिंग लेडी को खतम करोगे और फिर जब वो बता दे तब तुम मेरे पास आजाना पहले अपने दोस्तों को बचाओ फिर उसके बाद मैं तुम्हे उपाए बताओगा सर्वेर नांसिंग लेडी को खतम करने का ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है हाँ ठीक है चैम करते हैं अभी फटाफ से लोसेंटास निकलते हैं फिर से और अभी घल्दी से चलते हैं सर्वीर नांसिंग लेडी नें फिर उसके बाद ऐसा रखने सब करने का तरीकळुनेंटेंगगगई यह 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 शेवाला प्लैन सब्स seems ए लालो तुम लोग चाहते हो कि हमारा ये प्लैन सक्सेस्फुली वॉर्क कर जाया तो तुम लोग जाओ गाईज अभी के अभी इस वीडियो को लाइक करो चैनल को सबस्क्राइब करो और सर्वेर डांसिंग लेडी को खतम करने के लिए तुम लोग फ्रैंक्ली नोपी लग दो कमेंट में येस चल से जल जाओ फ्रैंक्ली नोपी लग दो कमेंट में आके निकलते हैं यहां से लॉसेंटोस फिर से एक दिन लगेगा अब लॉसेंटोस महुचने में कोई बाद में चलो चलते हैं कम ओन बाई सब पैसेंजर प्लेइन के पीछे पीछे मेरा भी प्लेइन आ रहा है यार लोस एंट ओस पहुंच चुका हूं गैज ये फिर से अगला दिन आ चुका है और अभी फिलाल अरे पैसेंजर प्लेइन जल्दी से अरण वे नहीं है हट जा ओए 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 ठोके मैंने प्लेइन फैर जो भी ओए प्लेन को लेकर रेयर हाउस के अंदर चलता हूं मैं चलो भाई और भी यहां पे ओए ओए रुकजा भाई इतना फास्ट है यार यह वाला प्लेइन अरे रुक जा यार चलो गैस उतरते हैं फटाफ से अब ऐसा प्लेन है यार यह अब चलते हो सर्भी अनांसिंग लेडी के पास और उसको टॉचर करते हैं उससे उगलवाते हैं कि आखर में उसने हमारे दोस्तों को कहां किटनाप करके रख-णे रख-ख रख वैसे आइगा यख्मुझ व्युक्ज लोगों ने उसके उपocr से प्त्थर ने हटा आया पॉइंस्ते सुगा हो चुकी है और मैंने उसे कहां ट्रैप किया था लेट में रिमेंबर दिस एक बड़ी सी बिल्डिंग थी वहां से मैंने गोली चलाई थी वह बिल्डिंग अभी आगे है शायद से ओए यह तो रही बिल्डिंग और वो तो रही सर्वियां नांसिंग लेडी अभी भी पत्तर की नीचे ट्रैप्ड है अरह वारी साब तीन दिनों से यहीं पर है भाग गन से उसे डरी कहा लगता है गन से उसे चोटी नी पहुंसती है रुक जो मेरे पास एक चोटा सा प्लैन है मैं इसको थोड़ा से इदर खिसका सकता हूं साइड में यार नहीं ने कुछ गडवडवडवड हो जाएगी मैं इसले खिसकाना चाह रहा था गाईस क्योंकि क्या करूं मैं इदर सरका दूगा लेकिन यह बहुत जादा रिसकी काम होने वाला है उससे पहले काम करता हूं मैं पहले इसको वापस से बेहोश कर देता हूं हां फिर तो सरका ही सकता हूं यार कैसी बात करना हूं मैं रुको जरा बेहोश करते हैं इसे लेट्स गो कर दिया बेहोश बेहोश हो गई न है अब जरह पथर को लेंसे फाइड जल्दी से जल्दी जल्दी करना हो गई जल्डी कर डिया यहां मैंने यहां पर किसका दिया बही किसका धया चर्में डांजम का कुटा कुट कहता अब ही मुझे वैपन्स चाहिए टॉर्चर के लिए मैं इस बर यूस करूंगा स्टिकी बॉंब्स पैट्रोल मॉलोटॉव इन सब का यूस करने वालों एक बर सारी दुकाने खुल जाने दो चलो बाई दुकाने वगरा तो खुल गई जल्दी से चलते हैं इमिनेशन की शौक अब चलते हैं उसके पास सर्वे नांसिंग लेड़ी के पास अभी करते हैं उसे टॉसरे ऑचवाला टॉटोर ने कहां कहां व्योश किया था मैंने ओक ये रही व्योश को यह ब गई ऩो क genetic कह रही है प्लुकूल यह कपड़ी है यार 57 पेन पहने चलो उसमें और बाए pat deserted एक रिफल से कुछ नहीं हो रहा है वन्हें पर तेरी एसी कित ऐसी बता शिंशन भी चनीर चौप आ है लेस्टर लेमार को नहीं बतारी कुछ पिश्टल पिस्टल से कुछ फरक है लो बता रही या गोल्डन से मेरे पास एक सेंड रुक को जा रहा क्या बोलते हैं उसे हेवी रिवालवर हां ये भी है मेरे पास बदा अभे नहीं बोल रही है तो कुछ मेरे पास ये वाली भी है बोल बोल नहीं बोल रही भाई ये कुछ भी शॉट गन आई गैस अभी टाइम आ चुका है ग्रेने लॉंचर यूस करने का अभे उससे तो पास ये ग्रेने लॉंचर पहुंच गया है यहां रुकी नहीं रहे वह अलगी फिसल रहा है ग्रेने लॉंचर भाई सब गाड़ी पर बाहरता हूं मैं ताकि गाड़ी स्टकरा के इधर आ जाए अब वह कहां कैसे ग्रेने लॉंचर है यार ये हाँ अभी बिल्कुल सभी ज सेकेंड हो गया अब फैंकते हैं इसे चलो अबै कुछ नहीं हो रहा रुक जा पहले से इसका टाइमर लगा के और फैकता हूं मैं बहुत ही बड़ी आरे कुछ नहीं हो रहा भाई से तो लिटरली में कुछ शब्द नियू गल रही आस तक तक तो एक इसकी आवाज नहीं कुछ कुछ काम नहीं कर रहा है इस पर तो अब आग भाग भी लग गई अब तो कुछ हो जा और तीजी ओके और मेरी गाड़ी भी तो बगल में यह जरा गाड़ी हटा दू मैं इतना सारा धुआ निकल रहा है उसे कुछ फरक नहीं पढ़ रहा है लिटरी में क्या सीन है भ यह बाबा के पास तरीका तो था और फिर भी क्या तरीका हो गया यह तो इस नहीं सारी जो है यह उपस तबी भाग चुकी थी ओए तू कहा रहा रहा थे ओए इतनी मुश्किल से तो आग जलाई है मैंने वहाँ पर आ रहा भागो याज चलो हाँ तो मैं कहा रहा था गैस एपिसोड याद होगा जिसमें हम लोग गैसूलीन लेने के लिए घर पे गए ते इसे ट्रैप करें उतने में गायब हो गए थी तब हम लोग लग रहा था कि शायद इसको आग से जलाया जा सकता है बट आज पता चल रहा भाई कुछ फरक नहीं पढ़ रहा है इसे आख से भी देखो निकालो मैं गैसूलीन मैं लेकर आया हूँ ये देखो अभी ये गैसूलीन इसके चार तरफ च्छड़क देता हूं ठीक है बिल्कुल इसके उपर ये गैसूलीन भी च्छड़क दिया ये लो भाई इसके मूपे यह और बताओ तुम कोई फरक नी पड़राया भाई उसे आजल जल जरी है उसे पद नहीं दर्द भी हो रहा है किने ओए से अर्बिया नांसिंग लेडी अप 1400 नी बता रही है कुछ ने बता रही है इसे आरहीत डांज पर है यह कुछ ने बता रही है यह और पास ओर क्या क्या है है RPG यह बाँ तो यह नहीं बोलेगी, रुख जाओ, मैं सच तो उगलवा कि रहूंगा, एक तो यह अबुलेंस और यह फायर बगेट वाले क्यों आ रहे हैं, निकलो बेहां से, तुम लोगो बुलाए है किसी ने, बेह मतलब मैं आ जा रहे हैं जब देखो तो, अब मैं जा रहा हूँ गया यहां से मिलिटरी के पास, टैंक लेने के लिए, तुम लोग सोचोगे क्यों, अभी पता चल जाएगा, फिलाल तो अपनी गाड़ी भी लेके जाओंगा, मैं किसी और की लेके जाता हूँ, रुक जाओ, यह अमुलेंस लेके जाता हूँ, चलो मिलिटरी के बेस चलते हैं, और फिर टैंक से अमला करेंगे, या फिर टैंक से पहले रुको भाई, यह ज़रा गाड़ी चड़ाओं है इसको उपर, वह इससे तो तुझे कुछ नहीं फरक पढ़ रहा है, इसे तो, रुक जा, रुक जा, इससे भी भारी कैट ट्रॉक है, को ट्रॉक, ट्रॉक जा रहा ह अब जल्दी से चलते हैं, अरे एक और बस आ गई, वो बस वाला तो रुका नहीं चलो यह वाली बस ले लेते हैं, या फिर रुक गई, अब वो बस वाला कैसे बंदे हैं, एक तो, यहां पर उससे रोकने हैं कई, वहां जा कुछ उसने बस रोकी है, चलो मुझे यह बस मिल ताहरा बता देंवी वह एसे भी बता देंख्यंक, ắng बता देंख्यंक, आ रहा? आनल जुए मेरा हमारा बन से भीनानल जोवष लुकश रहा? लेके लिया था वेपन तो मिले नहीं लेकिन आज तैंक जरूर लेकर जाओंगा ओए ट्ैंक दो है और फटाफट तैंक मिल्कात तैंक मिलेका अथ पहर नहीं सच में ही भाई अब नहीं बचे कि इसकी तोप से या टैंक होते तो बहुत पावरफुल हैं बहुत ही दमदार है लेकिन स्पीड बहुत ही जाड़ा हद से स्लो होती है कब का निकलावाओं मैं यहां पर दो पहर हो गई अब जाके पहुंचाओ मैं इस टैंक को ले पर गुछ भी रहा है उसे पर सच बता दे भाई अभी क्यों इतने टौर्चर से और नहीं बतारी वाई ओय होशमें भी है यह मेरे मेरे तो समझ नहीं आरा भी अभी तक तो होई वी कुछ भी बोल जाएगा यह क्योंने बोल रही है हॉत होश में है यह आत्म जोब हो रह त तक इसे फिनिश भी कर चुका होता लेकिन यही तो मजबूरी है जब तक यह सच नहीं उगलेगी तब तक मैं कुछ नहीं कर सकता जाके यार उन्हाले बाबा के पास ही जारो मैं उन्हें जाके बताना पड़ेगा कि मैंने तो इसे बहुत टॉर्चर किया है आग वाग इस्ट इसे चलते हैं नौर्फ एंक्टन फिर से एक दिन जाएगा कोई बात नहीं पता नियारी शिंचन बिंचन कहां पर है अब सर्वें डांसिंग लेडी को मैंने ट्रैप कर दिया है तो इन्हें खाना माना भी मिल रहा होगा कि नहीं पता नहीं भाई चासी ने चलते हैं फटा रहे हैं छलो और वो जमी हुई नदी ये रही फटाफर से इदर करने के कोशिश करते हैं कहां आराम से अरे अरे कहां लेंडिंग कर रहा हम से वह एवह क्रैस्ट नहां हो जा भाई मैं वापस कैसे जाओंगा बस रुप प्लेन मेरे रुकचा बास इस भाए चलो उतरते हैं बॉम फैके टैंक तक का यूस की है मैंने मशीन गन तक यूस की ट्रक ब्रस बस सब चड़ा दिया उसके ओपर फिर वो हिल डूल रही लेकिन कुछ भी जबाब नहीं दे रही है फिर तो रगता है एक ही तरीका आजमाना पड़ेगा उससे सच उगलवाने के लिए कौन सा तरीका बताता हूं तुम्हे फिलाल तो गैस इनके पास कोई दूसरा तरीका है जिससे हम लोग अपने शिंचेन पिंचेन और चौप के बारे में पता कर सकते हैं और यह तरीका इनके पास है बिलकुल बताएंगे हमें यह नेक्ट वाल एपिसोर में है फिलाल तो गैस आज की वीडियो बढ़ी है लगए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें करें याद सो ओन निटिशन अन करेंगें मिल दें नेक्ट वाली वीडियो में तब तक के लिए गुट पाई और नेक्स्ट एपिसोड जल से जल चाहते हो तो जाकर वीडियो को लाइक कर दो बाकी पूरी सीरिस तुम लोग यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हो गुट पाई